वेरी गुड मॉर्निंग आज हम एक नया टॉपिक लेके आए हैं रिहेबिलिटेशन एंड रिकवरी फ्रेंड्स देखो बैंक का मेन काम क्या है? लैंडिंग एंड डिपॉजिट तो उसमें रिकवरी मतलब समझ सकते हैं आप क्या है कि आ, ऐसा होता नहीं है कि लोन <laughs> सौ लोन दे दिया और सौ लोन अपने आप ही किस्त जमा कर रहे हो तो पीछे लगना पड़ता है कई बार। आप खुद देख लीजिए आपके दस दोस्त होंगे उन दस दोस्त पैसे दे दीजिए आप उधार और फिर बस उनके पीछे दौड़ते रहिए जब तक आपके पैसे ना मिल जाएँ। तो ऐसे ही बैंक्स के साथ होता है, उनको रिकवरी के लिए जो है कई मेजर्स लेने पड़ते हैं। ये जो लोन डॉक्यूमेंट साइन वगैरह करवाते हैं वो इसीलिए पर्पज़ से होते हैं कि जब ना चुकाए तो फिर कम से कम कोर्ट में तो जा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आप देखेंगे बैंक का मेन काम क्या है, एक तो लैंड करना, लोन्स देना, है ना, बैंक लैंड्स लोन। और जब ये बैंक लोन देता है और ये लोन डिफ़ॉल्ट हो जाता है तो ये क्या हो जाते हैं, ये एनपीए बन जाते हैं। ठीक है, एनपीए में होते हैं नॉन परफॉर्मिंग असेट। जैसे आप खाना खा के और सांड की तरह सो जाते हैं तो आप नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन जाते हैं घर वालों के लिए। जैसे आलू के पराठे पाँच खा लीजिए आप और फिर जो नींद आती है बस आपको ही पता है कि वो कैसा नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन जाते हैं आप लोग। तो फ्रेंड्स I hope आप सब लोग तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे, मेरे वीडियो लेक्चर्स देख रहे होंगे। Thank you for your comments, appreciation and जो लाइक्स आते हैं वो उन्हीं से ही पता लग जाता है कि तैयारी ठीक चल रही है। तो फ्रेंड्स न्यूमेरिकल्स भी हम लोग करेंगे प्रिपेयर, लेकिन अभी हम थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन ही कर लेते हैं। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट तो आपकी समझ में आ गया होगा कि आप जब कुछ काम नहीं करते हैं, कुछ आउटपुट नहीं देते हैं, तो वो आप क्या बन जाते हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन जाते हैं। तो ऐसे ही बैंक ने लोन दिया, बैंक ने ये सोच के दिया था कि उससे जो है उसको फर्दर पैसा आएगा वापस, बट ऐसा हुआ नहीं, तो वो क्या बन जाते हैं, एनपीए में टर्न हो जाते हैं। ठीक है, loans are assets for the bank. Bank के लिए क्या है, लोन एक तरह का असेट है, क्योंकि उससे क्या होता है उनको इंटरेस्ट आता है और उसी से ही बैंक चलता है आगे। तो डिपॉजिट क्या है, बैंक के लिए लाइबिलिटी है। जो आप पैसा जमा करके आते हैं अपने सेविंग अकाउंट में, वो बैंक के लिए एक लाइबिलिटी है। कैसे? क्योंकि कल को आप वो पैसा मांगेंगे तो फिर बैंक को लाना पड़ेगा कहीं ना कहीं से, और वो पैसा वो उधार दे चुका होता है लोन्स में। तभी तो कई बैंक्स दिवालिया हो जाते हैं, वो लोग कस्टमर का पैसा जो है गलत लोन कर देते हैं और वहाँ से उनको जो है पैसा आता नहीं है वापस। Banks gives loans to businesses if there is any default in making repayment, either due to his non ability to repay और wilful default comes under credit default. देखो कई बार क्या होता है कि कस्टमर की कोई मजबूरी हो जाती है जिस वजह से वो किस्त टाइम पे नहीं दे पाता है, और कई बार वो जानबूझ के ही नहीं देता, तो जानबूझ के नहीं देने वाले को विलफुल डिफ़ॉल्ट बोल देते हैं। ये विलफुल डिफ़ॉल्ट टर्म जो है आप आरबीआई की वेबसाइट पे सर्च करेंगे तो आपको पर्टिकुलर मिल जाएगा कि कितने लाख रुपए तक का होता है, तो उसको पर्टिकुलर विलफुल डिफ़ॉल्ट वगैरह बोल देते हैं। तो विलफुल डिफ़ॉल्ट वही होता है कि जब आदमी के पास पैसा है लेकिन उसकी इच्छा नहीं है देने की, तो वो क्या कर देता है, क्रेडिट डिफ़ॉल्ट कर देता है। ठीक है, credit default in case of non fund based lending फंड्स में तो नॉन फंड बेस्ड लेंडिंग में क्या हो जाता है कि funds may not be coming on the crystallization of the liability. कोई आपको लाइबिलिटी दी हुई है, उसमें से जब फंड्स आने चाहिए थे तब फंड्स आ नहीं रहे हैं तो ये जो है केस हो जाता है नॉन फंड बेस्ड लेंडिंग के टर्म में, ठीक है। जैसे कि क्या करते हैं कि बैंक गारंटी आप बैंक ने दे दी है और पार्टी ने जो है पैसा नहीं चुकाया है तो फिर क्या होगा, ये प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। फंड बेस्ड लेंडिंग में क्या होता है कि रिपेमेंट ऑफ लोन, जैसे कि कोई लोन दिया और उसमें से पैसा वापस नहीं आया तो वो फंड बेस्ड लेंडिंग हो जाएगी। In case of cross border exposure, foreign government impose certain restrictions and repayment is gets affected. कई बार क्या होता है कि कई कई गवर्नमेंट्स जो है ना इंपोर्ट एक्सपोर्ट को रोकने के चक्कर में या कुछ और वजह से तो है कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगा देती है, तो उस वजह से भी क्या होता है क्रॉस बॉर्डर एक्सपोजर हो जाता है। जैसे देखो मान लो आपने आ, कोई आपको एक्सपोर्ट का ऑर्डर मिला है, ठीक है, और आप क्या कर रहे हैं उस ऑर्डर को लेके आपने माल बना दिया, लेकिन जब आप बेचने गए आपने बेच भी दिया, लेकिन जिस टाइम पे आपका शिप दूसरी कंट्री की बॉर्डर में जा रहा था तो उस टाइम पे कुछ रेस्ट्रिक्शंस लग गए ड्यू टू वॉर या due to certain political issues. तो फिर क्या हुआ कि आपका माल टाइम पे वहाँ नहीं पहुँच पाया और टाइम पे माल ना पहुँचने की वजह से क्या हुआ, आपको पैसा भी नहीं आ पाया, ठीक है। In case of treasury operation settlement of funds not done on time. देखो ट्रेजरी ऑपरेशंस में क्या होता है कि आपका डिफरेंट करेंसीज वगैरह में ट्रेड होता है, तो कि अगर सेटलमेंट टाइम पे नहीं होगा तो फिर क्या होगा, आपका जो है एक तरह से दिवालिया टाइप का हो जाएगा। जैसे कि एक एग्जांपल देखिए, लेमन ब्रदर्स के केस में यही होता कि टाइम जोन डिफरेंसेस की वजह से पेमेंट सही टाइम पे नहीं पहुंच पाई और वो बैंक दिवालिया हो गए थे, ठीक है। Cross border transaction is between two countries. अगर कोई पूछता है कि क्रॉस बॉर्डर ट्रांजेक्शन क्या होती है तो दो डिफरेंट कंट्रीज, जैसे इंडिया चाइना के बीच में अगर व्यापार हो रहा है तो वो क्या कहलाएगा, क्रॉस बॉर्डर ट्रांजेक्शन कहलाएगी, ठीक है। एनपीए को कैसे क्लासीफाई करते हैं, सब स्टैंडर्ड होगा बारह महीने तक, मान लो बारह महीने तक कोई किस्त नहीं आ रही है तो वो सब स्टैंडर्ड में आएगा, उसके और बारह महीने मतलब कि बारह और बारह चौबीस महीने बाद डाउटफुल में आ जाएगा। No provisioning if guaranteed by C G T M S C या C G F M U, but only that part is secured part by C G T M S C या C G F M U. देखो फ्रेंड्स क्या है कि मुद्रा लोन और इस तरह के लोन्स जो होते हैं एम एस एम ई को बढ़ावा देने के लिए, एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए जो है कुछ लोन्स दिए जाते हैं। तो उसमें क्या होता है कि बैंक कुछ प्रोविजनिंग कर देता है कि अगर बाई चांस ये लोन ख़राब होता है तो हम इतना पैसा अलग ही रखेंगे। तो इसमें क्या है कि अगर आपका loan C G T M S C या C G F M U में कवर्ड है तो क्या होगा कि अगर बाई चांस आपका लोन ख़राब हो जाता है तो फिर ये संस्था आपको लोन का पूरा पैसा वापस कर देंगी, ठीक है। Unsecured part needs to be secured by provisioning. जो अनसिक्योर्ड पार्ट होता है ना, उसको कैसे सिक्योर्ड करेंगे? प्रोविजनिंग के द्वारा सिक्योर करेंगे। देखो मान लो आपने सौ लाख का लोन दिया, ठीक है, पचास लाख तो सी जी टी एम एस सी ने कह दिया कि अगर पचास लाख तक ख़राब होगा तो हम देंगे पैसा, और पचास लाख का जो पार्ट बच गया वो हमें प्रोविजनिंग अपने लेवल पे करनी होगी, ठीक है। Wilful defaulters are defined by S S Kohli. ये कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सी कमेटी ने विलफुल डिफॉल्टर्स के बारे में बताया था, तो ये एस एस कोहली कमेटी थी, ठीक है। एक वीडियो लेक्चर आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, उसमें मैंने सिर्फ कमेटीज़ के बारे में ही सारा कुछ डिस्कस करा है। तो एक मार्क्स का क्वेश्चन कई बार आ जाता है प्रमोशनल एग्जाम में, ये J I B C I B में बहुत रेयर है आएगा, तो कमेटी के ऊपर नहीं पूछते हैं, तो ये प्रमोशन एग्जाम में कमेटी के ऊपर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो विलफुल डिफॉल्टर्स के बारे में जो है था वो एस एस कोहली कमेटी थी, ठीक है friends. Definition of wilful defaulters, ये जो विलफुल डिफॉल्टर वाला पार्ट है ये आप आर बी आई की वेबसाइट से भी पढ़ सकते हैं और यहाँ पे भी देख सकते हैं। Having money but not repaying loans, मतलब ऐसे लोग जिनके पास पैसा है लेकिन वो लोन चुकाना नहीं चाहते हैं। Siphoning of funds, unrelated activity, जैसे मान लो आपने क्या करा कि कृषि लोन लिया और उस पैसे से आपने जो शादी कर ली, शादी में लगा दिया वो पैसा सारा, तो वो क्या हो गया, साइफनिंग ऑफ फंड्स हो गया, ठीक है। फैक्ट्री खोलने के लिए पैसा लिया था और आपने क्या करा, उससे अपने लग्जरी आइटम्स खरीद लिए, तो वो साइफनिंग ऑफ फंड्स कहलाता है। डाइवर्सिफिकेशन ऑफ फंड्स, मान लो कि आपने जो है क्या करा, फंड्स को डाइवर्सिफाई कर दिया, लगाना था शेयर्स में और लगा दिया म्यूचुअल फंड में, तो वो क्या हो गया, एक तरह से डाइवर्सिफाई हो गया, है ना। Security made on movable fix assets were disposed of, जैसे कि मान लो आपका कृषि लोन होता है वो हाइपोथिकेशन ऑफ क्रॉप्स पे होता है, और आप क्या करें, क्रॉप बेच दें और बैंक का पैसा ना चुकाएं, तो वो भी क्या कहता है कि सिक्योरिटी डिस्पोज ऑफ कर दी और आपने लोन चुकाया नहीं। और फिक्स असेट के केस में देखो ऐसा होता है कि मान लो आपका फिक्स असेट है, fix asset in the sense कि जो फिक्स है बिल्कुल, जैसे हाउस होम वगैरह हो गया, तो घर आपका गिरवी था बैंक पे, लेकिन आपने क्या करा, चुपचाप उसको बेच दिया और बैंक का लोन नहीं चुकाया। Having capacity to pay but not willing to pay, वही बात आ गई है कि मतलब कैपेसिटी तो है उसको पे करने की, लेकिन वो जो है पे करना नहीं चाहता। वर्किंग कैपिटल कैलकुलेशन कैसे करते हैं हम, दो मेथड होते हैं, एक बैंक फाइनेंस जो कि परमिसेबल होती है पीबीएफ के थ्रू, और एक होती है वर्किंग कैपिटल कैलकुलेशन। तो इन दोनों में जो है हम आगे इसको पढ़ेंगे। Sources of working capital, working capital कहाँ से आता है, वर्किंग कैपिटल बेसिकली होता क्या है, अ, किसी भी फैक्ट्री को रन करने के लिए आपको फंड्स चाहिए होंगे, है ना? तो कुछ पैसा तो आप अपना लगाएँगे, कुछ रिश्तेदारों से उधार लेंगे और कुछ मार्केट से उधार लेते हैं, कुछ बैंक से लोन लेंगे। तो जो ओन फंड है, नेट वर्किंग कैपिटल बोलते हैं उसको। सप्लायर क्रेडिट मतलब कि जो जिसको आपने माल बेचना है उससे आपने कुछ कर्जा लिया है, या फिर अदर करंट लाइबिलिटीज़, कुछ और लाइबिलिटीज़ ले ली हैं, या फिर बैंक फाइनेंस, इस थ्रू इन सबसे जो पैसा इकट्ठा होगा वो क्या कहलाएगा, वर्किंग कैपिटल कहलाएगा। Capital required for working of a business enterprise is called as working capital finance. Fixed assets like furniture, computers, but they are not sufficient to run the business. Working capital में आपके फिक्स असेट्स भी होते हैं जैसे फर्नीचर, कंप्यूटर वगैरह, लेकिन वो इतने सफिशिएंट नहीं होते जो कि आपका कंपनी को चला सकें। The money blocked in the current assets is called as working capital. Current assets ऐसे होते हैं जैसे रॉ मटेरियल वगैरह वो सब चीज़, तो उसमें पैसा जो ब्लॉक्ड है आपका वो वर्किंग कैपिटल कहलाएगा। Working capital is the need of funds for smooth running of business. देखो ऐसा तो होता नहीं है कि आप आज रॉ मटेरियल लाए और कल आपने जो फिनिश गुड बढ़ाया बनाया और एकदम से आपने तीसरे दिन बेच दिया, तो इतना फास्ट नहीं होता है, it takes time. तो उस उतने टाइम पीरियड में आपने लेबर की पेमेंट वगैरह भी करनी है, तो वर्किंग कैपिटल की नीड होती है so that the smooth running of business हो सके। In a business capital invested in is a liability. Business में जो कैपिटल लगा हुआ है आपका वो एक तरह की क्या है, लाइबिलिटी है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आप उससे पैसा कमा ही पाएँ, है ना। आपने पैसा लगाया, कंपनी चलाई, लेकिन हो सकता है आपको पैसा वापस नहीं आए, है ना। तो फ्रेंड्स ये छोटा सा एक टॉपिक हमने डिस्कस किया था, तो होप आपको अच्छा लगेगा। Thank you, have a nice day, bye.